हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं formation of images by convex lens. जैसा कि बच्चों हमने स्फेरिकल मिरर्स के केस में देखा था कि कॉन्केव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर अलग अलग तरह की इमेजेस बनाते थे। कब? जब अलग अलग पोजीशंस पे ऑब्जेक्ट को रखते थे। साथ ही साथ इंसिडेंट रेज कुछ रूल्स भी फॉलो करती थी इससे पहले कि वो रिफ्रैक्ट हो। तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम वही सारी चीज़ें पढ़ेंगे Convex Lens यानी कि एक टाइप की स्फेरिकल लेंस के रिस्पेक्ट में। तो भाई आज के इस लेक्चर का टारगेट मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जब इंसिडेंट रेज Convex Lens में रिफ्रैक्शन शो करती हैं तो कौन से रूल्स फॉलो करती हैं। दूसरी चीज़ जो डिफरेंट इमेजेस बनाता है Convex Lens, जब भी आप उसके सामने अलग अलग पोजीशंस पे ऑब्जेक्ट रखोगे, वो सारी चीज़ें यानी कि रे डायग्राम्स आज हमें पढ़ने हैं। तो भाई टारगेट हो गया है फिक्स, तो फिर देरी किस बात की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर। तो this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी चैप्टर्स की वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर, जो क्या है, formation of images by convex lens. ठीक है, अब देखो भाई यहाँ पे केवल तीन ही रूल्स फॉलो होते हैं। जैसे हमने स्फेरिकल मिरर्स के केस में देखा था कि इंसिडेंट रे जो कि पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है, वो रिफ्लेक्ट होने के बाद कहाँ जाएगी, या जो इंसिडेंट रेज फोकस को पास होती हैं वो रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ जाएंगी, जो डायरेक्टली पोल पे आकर के स्ट्राइक कर रही है वो कहाँ जाएंगी, वो इंसिडेंट है जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही तो रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ जाएंगी, वो सब हमने पढ़ा था स्फेरिकल मिरर्स के केस में। आज हम बात करते हैं किसकी, आज हम बात करते हैं हमारे Convex Lens की। तो पहली इमेज आपको दिख रही होगी, ये है क्या हमारा एक Convex Lens. रेड कलर की आपको क्या दिख रही है बच्चों, रेड कलर की दिख रही है आप सबको एक इंसिडेंट रे। ये जो इंसिडेंट रे है बच्चों ये कैसी है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होने वाली इंसिडेंट रेज रिफ्रैक्ट होने के बाद कैसी हो जाएंगी बच्चों, रिफ्रैक्ट होने के बाद एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जिसको हम फोकस कहते हैं उस फोकस को पास करती हुई निकल जाएंगी। ये तो भाई जब हमने फोकस ऑब्टेन करना सीखा था प्रीवियस अभी कुछ सेशंस में, लेक्चर्स में, उसमें हम ये चीज़ तो हमें पहले से पता थी, ये मतलब ये क्या बता रहा है हमको, ये तो हमको पहले से पता था कि वो इंसिडेंट रेज जो कि पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस के, रिफ्रैक्शन करने के बाद, रिफ्रैक्ट होने के बाद जो इमर्जेंट रे निकलती है वो कैसी होती है, फोकस को पास करती हुई जाएगी, है ना। ये हमने पहले ही पढ़ा था। इनफैक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जो इंसिडेंट रेज होती हैं वो कैसी जाती हैं, नीचे की तरफ बेंड होती हैं, और वो इंसिडेंट रेज जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे होती हैं वो बेंड होकर के बच्चों कैसी जाएंगी, वो बेंड होकर के जाती हैं ऊपर, फोकस से ही पास होके जाएंगी।
ये वाला रूल क्या हमें पढ़ने की जरूरत पड़ी? नहीं, ये रूल तो हमको पहले से ही पता था कि इंसिडेंट रेज जो कि पैरेलल होंगी प्रिंसिपल एक्सिस के, रिफ्रैक्ट होने के बाद क्या होंगी, फोकस से पास होंगी। ये चीज हमको पहले से पता थी, ठीक है। अब सेकेंड रूल की हम बात करते हैं। सेकेंड रूल क्या है बच्चों, इसको सी को आप बना देना ओ, ठीक है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हम ऑप्टिकल सेंटर को हमेशा ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इन सी को आप बना देना ओ। सेकेंड इमेज क्या है भाई, सेकेंड इमेज में आपको दिख रहा होगा कि एक इंसिडेंट रे है जो कि क्या हो रही है, ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है। ये चीज मैं आपको जब हम कंपोनेंट्स पढ़ रहे थे स्फेरिकल लेंसेज के, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि भाई वो इंसिडेंट रेज जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है वो कैसी होंगी, एज इट इज बाहर निकल आएंगी। क्यों? क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर की खासियत ही मैंने आपको ये बताई थी कि ऑप्टिकल सेंटर पे Refraction नहीं होता है। Refraction नहीं होता इसका मतलब ये नहीं कि लाइट बाउंस होकर के वापस चली जाएगी, नहीं, वो तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये हमारा लेंस है ना, मिरर के केस में रिफ्लेक्शन हो रहा था, बाउंस बैक तो हो ही नहीं पाएगी लाइट। अगर यहाँ पे मिरर होता तो रिफ्लेक्ट होकर के वापस जा सकती थी, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, मिरर नहीं है, ये एक लेंस है। तो एक इंसिडेंट रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर को पास करती हुई जाएगी वो उसमें Refraction नहीं होगा। ऑप्टिकल सेंटर की मैंने आपको ये खासियत पहले से बता दी थी, तो इसमें तो कोई डाउट नहीं है। तो Refraction नहीं होगा कि मैम इससे क्या मतलब है, फिर इस लाइट का होगा क्या? आपने बोला रिफ्लेक्शन नहीं हो सकता क्योंकि मिरर, मिरर नहीं है। आपने बोला Refraction नहीं हो सकता क्यों? क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है। तो फिर इस लाइट का होगा क्या भाई? कुछ नहीं होगा, ये अनडेविएटेड आगे बढ़ जाएगी। Refraction मतलब क्या होता था बच्चों? बेंडिंग ऑफ लाइट, या तो नॉर्मल की तरफ या नॉर्मल से दूर। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर में हम बोल रहे हैं कि Refraction नहीं हो रहा, यानी कि लाइट की बेंडिंग नहीं होगी सिर्फ, ऐसा नहीं कि रिफ्लेक्ट होकर के वापस जाएगी। Refraction नहीं हो रहा है मतलब क्या कि ये अपने पाथ से डेविएट नहीं होगी, अनडेविएटेड क्या होगी इसका पाथ, जिस पाथ से ये आ रही थी उसी पाथ को फॉलो करती हुई ये लेंस के बाहर निकल जाएगी, टाटा बाय बाय बोल देगी। Refraction का मतलब बेंडिंग ऑफ लाइट ही होता था। और अगर किसी पॉइंट पे ऑप्टिकल सेंटर पे Refraction नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या कि उस पॉइंट से जो भी इंसिडेंट रे आ रही है वो अपना पाथ चेंज नहीं करेगी, वो अपने पाथ को ही फॉलो करती हुई बाहर निकल जाएगी, ठीक है। फिर इसके बाद में तीसरा रूल क्या है भाई? तीसरा रूल ये है कि वो इंसिडेंट रे जो कि फोकस, फोकस को पास करती हुई लेंस के अंदर घुसेगी ना, तो लेंस के बाहर जब जाएगी तो पैरेलल होकर के जाएगी, यानी कि ये वाला रूल इस वाले रूल को ऑपोजिट है। ये तो हमने पहले से ही पढ़ रखा है कि इंसिडेंट रेज जो कि पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस के, जब वो लेंस के बाहर जाएंगी तो फोकस एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कन्वर्ज हो जाएंगी आकर के, है ना, उसको हमने नाम दिया था फोकस। और इसका ऑपोजिट कर दो कि वो इंसिडेंट रेज जो कि फोकस को पास करती हुई आ रही है लेंस के अंदर, रिफ्लेक्ट होने के बाद कैसी जाएंगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ही जाएंगी।
ये दोनों रूल समझ में आए? और ये सेकंड रूल क्या था कि भाई ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है रे, यानी कि रिफ्लेक्शन होगा नहीं। रिफ्लेक्शन होगा नहीं मतलब क्या, लाइट की बेंडिंग नहीं होगी। बेंडिंग नहीं होगी मतलब क्या होगा, अपने ओरिजिनल पाथ को फॉलो करती हुई वो बाहर निकल जाएगी, लेंस के बाहर चली जाएगी। आई होप ये चीज आपको समझ में आ गई होगी बच्चों, ठीक है। समझाने वाला पार्ट मैंने कर दिया है, अब अगर थ्योरी चाहिए है तो ये ले लो। रूल वन क्या है, ray incident on the lens in a direction parallel to the principal axis of convex lens, क्या होगा, फोकस से पास करती हुई निकलेगी। Ray passing through optical centre क्या होगा, कोई रिफ्लेक्शन नहीं होगा, अनडेविएटेड होगी, ठीक है। थर्ड रूल क्या है, थर्ड और last, ray passing through first optic, first principal focus F one of convex lens क्या होगा, वो पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है। और ये चीज आपको बताई गई है कि भाई, अ, जो Convex Lens होता है उसका फोकस कैसा होता है बच्चों, वर्चुअल पॉइंट होता है। एक्चुअली में हमें दिखता है कि, अ, अ, क्या हो रहा है यहाँ पे, the images formed by a point where any two of the refracted rays actually meet for real image और appear to meet for virtual image. Basically यहाँ पे हमने फोकस को डिफाइन कर दिया है। यहाँ पे क्या हो रहा है, Convex Lens के केसेस में एक्चुअली हमें दिखता है कि रेस क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही है। कॉन्केव लेंस के केस में हमने क्या देखा था बच्चों कि हमें रिफ्रैक्टेड रेस को या इमर्जेंट रेस को पीछे की तरफ खींचना पड़ता था, एक्सटेंड करना पड़ता था और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आकर के वो मिलती थी, यानी कि फोकस कैसा होता था, वर्चुअल होता था, ठीक है। अब जो बच्चों हम इमेजेस बनाना सीख रहे हैं ना, वो हम सीखेंगे हमारे Convex Lens के बारे में। Convex Lens का जो फोकस है बच्चों वो हम सबको पता है कैसा होता है, रियल होता है। यह हमें पता है कि Convex Lens का फोकस कैसा होता है बच्चों, रियल होता है। क्यों? क्योंकि हमें लिटरली दिखता है कि हाँ भाई रिफ्रैक्टेड रेज कैसी हो रही हैं, कन्वर्ज हो रही हैं एक पॉइंट पे, इसलिए तो हम उसे कन्वर्जिंग लेंस भी कहते हैं। अब उस सेशन में मैंने आपको बताया था जब हम Convex Lens का फोकस निकालना सीख रहे थे कि भाई Convex Lens जो होता है ना वो बहुत ज्यादा सिमिलर होता है किससे, कॉन्केव मिरर से। एक तो, अ, फोकस वाला पॉइंट मैंने आपको बता दिया कि जैसे कॉन्केव मिरर का फोकस, अ, क्या होता है, एक रियल पॉइंट होता है, उसी तरह से एक Convex Lens का भी फोकस कैसा होता है, रियल पॉइंट होता है। दूसरी कुछ और सिमिलैरिटीज भी हैं, क्या अब देख लो, रे डायग्राम देख लो, उससे समझ में आ जाएगा। तो एक क्या करते हैं भाई, इमेजेस निकालना अब हम सीखते हैं। और मैंने आपको रिफ्लेक्शन के केस में भी बताया था कि जब आपको किसी ऑब्जेक्ट की इमेज बनानी है तो कम से कम आपको दो रिफ्लेक्टेड रेस तो चाहिए है। तो भाई रिफ्लेक्शन में भी यही होगा, अगर आपको किसी ऑब्जेक्ट की इमेज चाहिए ना, लेंस के आगे जो जिसको आपने रखा हुआ है उसकी इमेज चाहिए तो कम से कम आपको दो रिफ्लेक्टेड रेस तो चाहिए ही चाहिए है, ठीक है। अब पहला केस हम देखते हैं। पहला केस क्या है भाई, ऑब्जेक्ट को हमने रखा है कहाँ, इन्फिनिटी पे। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि इन्फिनिटी पे रखी हुई किसी भी ऑब्जेक्ट की रेस कैसी होंगी बच्चों, पैरेलल होंगी, है ना।
इन्फिनिटी पे रखे हुए किसी भी ऑब्जेक्ट की जो इंसिडेंट रेज होगी वो कैसी होती है? पैरेलल होती है। किसके पैरेलल होती है? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है। तो हमने क्या किया भाई, बड़े प्यार से हमने लिया है क्या, एक Convex Lens, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अब हम एक काम करते हैं, बहुत सारी इंसिडेंट रेज ले आते हैं। इंसिडेंट रेज बोले तो कैसी होंगी वो, पैरेलल होंगी। पैरेलल होने के बाद अभी अभी हम क्या पढ़ के आए हैं, रूल पढ़ के आए हैं कि वो इंसिडेंट रेज जो कि पैरेलल होती है प्रिंसिपल एक्सिस के, रिफ्लेक्ट होने के बाद कहाँ मिलती हैं, मिलती हैं फोकस पे। तो इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे ही बनेगी। साइज देखो जरा कितना छोटा सा है, बिल्कुल पॉइंट साइज, यानी कि हाईली डिमिनिश्ड एचडी इमेज यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है, है ना। और ये कैसी होगी, क्योंकि हमें पता है कि हमारा Convex Lens जो होता है आ, उसका फोकस कैसा होता है बच्चों, रियल होता है। दिख रहा है ना आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रेज मिल रही है, तो मतलब क्या हुआ, फोकस कैसा हुआ, रियल हुआ। और रियल के साथ में कौन आता है साथ में, इन्वर्टेड। यानी कि जब कोई ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे रखा होगा Convex Lens के सामने, उसकी इमेज कहाँ बनेगी बच्चों, फोकस पे बनेगी। कैसी होगी, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी। क्यों? क्योंकि इसका खुद का फोकस कैसा है Convex Lens का, रियल है। और साथ साथ में कैसी होगी बच्चों, पॉइंट साइज होगी, यानी कि हाईली डिमिनिश्ड। अब जरा याद करो कॉन्केव मिरर्स के केस में जब हमने ऑब्जेक्ट को रखा हुआ था इन्फिनिटी पे, तो इमेज कैसी बन रही थी, रियल बन रही थी, इन्वर्टेड बन रही थी, हाईली डिमिनिश्ड बन रही थी, और कहाँ बन रही थी, फोकस पे बन रही थी। कुछ इस तरह की आपको इमेज अगर याद हो, याद है, ये क्या था हमारा कॉन्केव मिरर था, ये आ रही थी हमारी इंसिडेंट रेज, रिफ्लेक्ट होने के बाद में ये कहाँ कन्वर्ज हो रही थी, फोकस पे कन्वर्ज हो रही थी। आया याद? ठीक है, तो जो मैंने बताया था ना कि Convex Lens बहुत ज्यादा मिलता जुलता है कॉन्केव मिरर से, देख लो एक एक करके सारे पत्ते खुल रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या बता दिया आपको कि Convex Lens के सामने किसी ऑब्जेक्ट को रखा है आपने इन्फिनिटी पे, इमेज का बनेगी भाई, फोकस पे बनेगी, हाईली डिमिनिश्ड होगी, पॉइंट साइज होगी, रियल होगी। क्यों? क्योंकि Convex Lens का फोकस कैसा होता है, रियल होता है। रियल के साथ में कौन आएगा, इन्वर्टेड आएगा, उसका बेस्ट फ्रेंड। तो इमेज कैसी होगी, रियल इन्वर्टेड, ठीक है, हाईली डिमिनिश्ड होगी, यानी कि बिल्कुल पॉइंट साइज के बराबर होगी at second principal focus of the lens. Second क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इस वाले फोकस को हमने वन बोला है तो इसको हम टू बोल देते हैं। भाई फोकस को कोई ना कोई नाम तो देना पड़ेगा ना। जब आप ये डायग्राम बनाओगे तो टीचर को भी दिखेगा कि अच्छा बच्चे ने इसको फोकस वन माना है तो इसको फोकस टू मानेंगे। तो आप जब लिखोगे कि भाई इमेज कहाँ बनी है, आप सिर्फ लिख दोगे कि फोकस पे बनी है, तो टीचर को क्या पता है कि इस वाले फोकस की बात कर रहे हो, इस वाले की। तो आपको क्या करना है बच्चों, नाम भी देना है फोकस को, F1 और F2। तो आपको बताना पड़ेगा कि भाई F2 में बन रही है इमेज और कहीं नहीं बन रही है। ठीक है, I hope ये वाला केस आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट केस की। नेक्स्ट केस क्या है, when the object is held beyond two F one. अब ये टू एफ वन क्या है, देखो बच्चों, जो लेंस है उसके ऑप्टिकल सेंटर से लेकर के जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, ऑप्टिकल पोल से जो सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का जो डिस्टेंस होता है उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। सेंटर ऑफ कर्वेचर और जो ऑप्टिकल सेंटर है उसके बीच में क्या आता है? फोकस आता है, है ना। ऑप्टिकल सेंटर और सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का जो डिस्टेंस है वो कहलाता है radius of curvature. Optical centre और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में क्या आता है? फोकस आता है, ठीक है। और ऑप्टिकल सेंटर और फोकस तक का डिस्टेंस हमें पता है फोकल लेंथ कहलाता है। तो अगर मैं इधर से लेकर के इधर तक का डिस्टेंस मैं बोल दूं एफ, तो ऑप्टिकल सेंटर से लेकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का मैं डिस्टेंस क्या मैं टू एफ नहीं बोल सकती? बिल्कुल बोल सकती हूँ। तो अगर मैंने एफ पॉइंट को नाम दिया है क्या एफ वन, तो मैं जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है ना बच्चों उस पॉइंट को मैं बोल देती हूँ नाम क्या टू एफ, ठीक है। तो ये two F two, two F one से कंफ्यूज मत हो जाना, ये सिंपली क्या है सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। तो पहली चीज क्या थी, हमने क्या सीखी कि किसी भी ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा हुआ है तो फोकस कहाँ बनेगा, इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे बनेगी, कन्वर्ज हो जाएंगी सभी रिफ्लेक्टेड रेज, और इमेज कैसी होगी, पॉइंट साइज होगी, हाईली डिमिनिश होगी, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी। अब क्या बोला जा रहा है, जब आपने ऑब्जेक्ट को रखा गया है टू एफ वन के पीछे, यानी कि आपने सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखा हुआ है, और किसी भी ऑब्जेक्ट की अगर आपको इमेज बनानी है तो कम से कम दो रिफ्लेक्टेड रेज तो भाई चाहिए ही चाहिए है, मस्ट है। तो एक हमने कौन सी ली है, एक हमने इंसिडेंट रे ली है जो कि पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, और दूसरी इंसिडेंट रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास करती हुई जा रही है। तो भाई जो अभी हमने रूल्स पढ़े हैं Convex Lens के लिए वही फॉलो कर दो। यहाँ पे वो इंसिडेंट रेज जो कि पैरेलल होगी प्रिंसिपल एक्सिस के, रिफ्लेक्ट होने के बाद कहाँ से जाएंगी भाई, रिफ्लेक्ट होने के बाद जाएंगी फोकस से पास होती हुई। दूसरी इंसिडेंट रे जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है, ऑप्टिकल सेंटर की खासियत क्या है कि वहां पे रिफ्रैक्शन नहीं होगा, यानी कि लाइट की बेंडिंग नहीं होगी, यानी कि लाइट इंसिडेंट लाइट का जो भी उसका ओरिजिनल पाथ होगा ना उसी को फॉलो करती हुई वो लेंस के बाहर निकल जाएगी। अब दोनों ही रिफ्लेक्टेड रे को क्या करना है, आपको एक्सटेंड करना है। किस पॉइंट तक एक्सटेंड करना है, जब तक कि वो मिल नहीं जाती, और जहां वो मिले तो समझ लो वहीं पे क्या बना, अपना इमेज बन गया। कहाँ बन रही है इमेज, एफ टू और टू एफ टू के बीच में बन रही है। कैसी बन रही है, दिख रहा है आपको, रियल, रियल तो बनेगी ही, क्यों, क्योंकि हमें पता है कि फोकस जो होता है कॉन, Convex Lens का वो कैसा होता है, रियल होता है। तो रियल बन गई और इन्वर्टेड बन गई। साइज कैसा है इसका, साइज हम बोल रहे हैं बच्चों की ऑब्जेक्ट से तो छोटा ही है, हालांकि दिख रही है इमेज अभी पॉइंट साइज नहीं है, लेकिन हाँ डिमिनिश तो अभी भी कहलाएगी। क्यों, क्योंकि ऑब्जेक्ट से तो छोटी ही बन रही है इमेज की साइज।
क्या ये केस आपको इससे मैचिंग नहीं लग रहा? ये बना लिया हमने कॉन्केव मिरर, ये बना लिया हमने पोल, ये बना लिया क्या इसका फोकस, और ये बना लिया हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर। किसी ऑब्जेक्ट को हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा हुआ, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखा हुआ था बच्चों, तो हमने देखा था इंसिडेंट रे आई फोकस को पास करती हुई निकल गई, ठीक है। इसी तरह से आपने क्या किया, फोकस से जो लाइन जाती थी वो कैसी हो जाती थी, वो हो जाती थी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। तो ये देखो कुछ इस तरह से आपकी इमेज जो है बनेगी, ठीक है, समझ में आ रही है? ये केस क्या इससे सिमिलर नहीं है? बिल्कुल सिमिलर है। ये इनफैक्ट मैंने इसको ये इस तरह से नहीं बनेगा, ठीक है, ये ऐसा नहीं बनेगा, ये कुछ इस तरह से बनेगा। ये क्या बन गया मेरा कॉन्केव मिरर, ये इंसिडेंट रे आई पैरेलल हो गई किसके, प्रिंसिपल एक्सिस से, फोकस से पास होती हुई निकल जाएगी। ये आई क्या, एक और इंसिडेंट रे फोकस से पास हुई तो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती हुई निकल जाएगी। क्या ये इससे सिमिलर नहीं है केस? बिल्कुल सिमिलर है। क्या हो रहा था, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखी गई थी ऑब्जेक्ट को। इमेज कहाँ बनी है बच्चों, इमेज बनी है F2 और 2F2 के बीच में। कैसी है साइज में, छोटी यानी कि डिमिनिश्ड, रियल एंड इन्वर्टेड है। आ रहा है आपको समझ में? दो इंसिडेंट रेज हमने कौन सी ली थी, एक ली थी जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल थी और दूसरी कैसी ली जो कि ऑप्टिकल सेंटर को पास करती हुई जा रही थी। ये केस नंबर टू जो था ना कॉन्केव मिरर का, उससे सिमिलर है। आ रही है बात आपको समझ में कि क्यों मैं आपको बार बार बोल रही थी कि मैम कि बच्चों Convex Lens जो होता है वो कॉन्केव मिरर से एक जैसा ही होता है, सिमिलर होता है। अगर आपको कॉन्केव मिरर के केसेस याद हैं तो ये तो आपके लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। इमेजेस कैसी होगी, F2 2F2, ये आपको मेंशन करना बहुत ज़रूरी है बच्चों, वरना मार्क्स कट जाएंगे। आपको बताना पड़ेगा इमेज का पोजीशन। मिरर के केस में तो फोकस पे, सेंटर पे, है ना, उस पर आप बता देते थे, तो यहाँ पे भी आपको 2F2 और F2 के बीच में बन रही है बताना पड़ेगा। फिर इसके बाद में रियल इन्वर्टेड बन रही है, smaller in size than the object, इसको आप डिमिनिश्ड भी बोल सकते हो। अब क्या करें, अब एक काम करते हैं, थर्ड केस पढ़ते हैं। थर्ड केस क्या है, formed on the sorry when the object is held at two F two, two F one sorry two F one पे रखा हुआ है ऑब्जेक्ट, यानी कि ये बन गया क्या मेरा एक Convex Lens. अब ऑब्जेक्ट कहाँ रखा गया है, टू एफ वन पे रखा गया है। एक इंसिडेंट रे लेते हैं हम कैसी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, दूसरी लेते हैं जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास करती हुई जा रही है। जो लॉज, जो रूल्स फॉलो करती है इंसिडेंट रेज Refraction में, वही हम यहाँ पे फॉलो करवा देंगे। पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस से तो फोकस से पास होती हुई रिफ्रैक्ट हो जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है तो बिना किसी बेंडिंग के आगे चली जाएगी। दोनों रिफ्रैक्टेड रेज को आपने जोड़ दिया, कहाँ जोड़ी, तो भाई टू एफ टू पे जुड़ गई, यानी कि टू एफ वन पे ऑब्जेक्ट रखा है और इमेज कहाँ बनी है, टू एफ टू पे बनी है।
ठीक है, कैसी दिख रही है हमको? रियल और इन्वर्टेड दिख रही है और साइज भी सेम दिख रहा है। क्या ये कॉन्केव मिरर का वो वाला केस नहीं होगा कि जब आपने रखा है ऑब्जेक्ट को कहाँ, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जब आप किसी ऑब्जेक्ट को रखते हो कॉन्केव मिरर के आगे तो इमेज कहाँ बनती है? कॉन्केव सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनती है। कैसी बनती है? रियल एंड इन्वर्टेड बनती है, है ना? बताई थी मैंने आपको ये चीज। I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि जो हमारा Convex Lens है उसका थर्ड केस कॉन्केव मिरर के थर्ड केस से बिल्कुल मिलता जुलता है। वहां पे भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ऑब्जेक्ट रखा, इमेज कैसी बनी? रियल इन्वर्टेड बनी और सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनी। यहाँ पे क्या हो रहा है, टू एफ टू पे रख रहे हैं अपना ऑब्जेक्ट को, इमेज कहाँ बनेगी? सॉरी टू एफ वन पे रख रहे हैं ऑब्जेक्ट को, तो इमेज कहाँ बनेगी? टू एफ टू पे बन जाएगी। आगे बात आपको समझ में कैसी बन रही है? रियल इन्वर्टेड बन रही है, साइज सेम ही है, और कहाँ बनेगी? On the other side of the lens at two F two. ठीक है, I hope इस चीज समझ में आ रही होगी बच्चों आपको। अब हम बात करते हैं केस फोर की। केस फोर क्या है? When the object is held between F one and two F one. मतलब हम क्या कर रहे हैं, धीरे धीरे ऑब्जेक्ट को लेंस के पास ही लाते जा रहे हैं। फिर से हमने क्या बनाया है, एक, एक हमने बनाया Convex Lens, ठीक है, टू एफ वन और एफ वन के बीच में कहीं ऑब्जेक्ट को रखा गया है। दो इंसिडेंट रेज निकालेंगे, एक जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल यानी कि फोकस को क्रॉस करती हुई निकलेगी दूसरी तरफ, और एक इंसिडेंट रेज हम जो ले रहे हैं वो कौन सी होगी, जो कि ऑप्टिकल सेंटर को पास करती हुई जा रही होगी। दोनों ही रिफ्लेक्टेड रेज को मिला दो भाई, मिला दो। कहाँ बन रही है इमेज? जिस पॉइंट पे दोनों रिफ्लेक्टेड रेज मिल रही हैं उस पॉइंट पे बन जाएगी इमेज। और ये पॉइंट कहाँ आ रहा है? ये आ रहा है टू एफ टू के पीछे, यानी कि जब आप एफ वन टू एफ वन के बीच में रखोगे ऑब्जेक्ट तो इमेज कहाँ बनेगी बच्चों? टू एफ टू के पीछे बन जाएगी। कॉन्केव मिरर का फोर्थ केस याद करो, फोर्थ ही वाला है ना ये, कि जब आपने ऑब्जेक्ट को रखा कहाँ, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, तो इमेज कहाँ बनती है? सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे बन जाती है। रियल इन्वर्टेड रहेगी, लेकिन साइज में कैसा रहेगा बच्चों? साइज तो बड़ा रहेगा अब इमेज का। अभी तक तो इन्फिनिटी पे रखी थी तो एकदम पॉइंट साइज बन रही थी, पास लेकर के आए तो थोड़ी सी डिमिनिश हो गई, फिर सेम साइज की हो गई। अब और पास लेके आएंगे तो इमेज क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। कॉन्केव मिरर का फोर्थ केस और Convex Lens का फोर्थ केस एक जैसा ही है, बस डिफरेंस क्या हो रहा था बच्चों वहां पे कि मिरर के मिरर सॉरी जो इमेज और जो ऑब्जेक्ट है ना वो एक ही साइड पे दोनों लाई कर रहे थे नेगेटिव एक्स एक्सिस पे। लेकिन लेंस के केस में क्या होता है, लेंस के केस में हम देखते हैं कि ऑब्जेक्ट कहीं और रखा होता है, इमेज दूसरे साइड बनती है लेंस के।
लेंस को, लेंस के एक साइड में रखा हुआ है ऑब्जेक्ट और दूसरे साइड में बनेगी इमेज। लेकिन मिरर के केस में क्या होता है, जहां ऑब्जेक्ट रखा होता है कॉन्केव मिरर के केस में, वहीं क्या बन जाती, इमेज बन जाएगी, है ना। एक केस ऐसा होता था जहां पे इमेज कैसी बन रही थी, वर्चुअल इरेक्ट, वो भी अभी हम देख लेंगे। तो फोर्थ केस क्या है भाई? फोर्थ केस ये है कि जब आपने टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखा हुआ है ऑब्जेक्ट, तो इमेज का बनेगी टू एफ टू के पीछे बनेगी। कैसी होगी? रियल इन्वर्टेड होगी, लेकिन साइज में कैसी होने वाली है, बड़ी होने वाली है। I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी बच्चों। अब बात करते हैं हम फिफ्थ केस की। केस फिफ्थ क्या है भाई? केस फिफ्थ में हम देख रहे हैं कि ऑब्जेक्ट को अब रखा गया है एफ वन पे। ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा गया है बच्चों? एफ वन पे रखा गया है, ठीक है। तो अगर हम क्या करेंगे, दो इंसिडेंट रेज निकालेंगे, एक निकालेंगे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, दूसरी निकालेंगे जो कि हमारी जो ऑप्टिकल सेंटर है उससे पास होने वाली होगी, ठीक है। एक होगी कौन सी, ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाली, और दूसरी होगी कैसी, जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगी। तो पैरेलल होगी मतलब क्या, फोकस से पास होती हुई निकल जाएगी। और ऑप्टिकल सेंटर में तो पता ही है कोई डेविएशन होगा ही नहीं पाथ में, जैसी थी जो ओरिजिनल पाथ था उसी को फॉलो करती हुई लेंस के बाहर चली जाएगी। अब आपको दिख रहा होगा कि दोनों ही जो रिफ्रैक्टेड रेज हैं वो कैसी हैं, पैरेलल हैं। पैरेलल रेज हमने कॉन्केव मिरर के फिफ्थ केस में ही देखी थी कि दोनों ही रिफ्लेक्टेड रेज कैसी हो रही थी बच्चों, पैरेलल हो रही थी। उस समय मैंने आपको बताया था कि हम हमेशा से मान के ये चलते हैं, हमको ये सिखाया जाता है कि पैरेलल रेज कभी भी मिलती नहीं है, लेकिन मैंने आपको बताया था ऐसा ज़रूरी नहीं है, पैरेलल रेज भी मिलती हैं। कहाँ मिलती हैं? बहुत दूर मिलती हैं, इन्फिनिटी पे। सिर्फ और सिर्फ डाइवर्जिंग रेज ऐसी होती है बच्चों जो कहीं से लेके कहीं तक जाकर के मिलती नहीं है, लेकिन पैरेलल रेज मिलेंगी। कहाँ मिलेंगी? बहुत दूर मिलेगी, इन्फिनिटी पे मिलेंगी। तो भाई ये जो दोनों पैरेलल रेज है ना, ये भी क्या होंगी, ये भी इन्फिनिटी पे जाकर के मिलेंगी। मिलेंगी यानी कि टू एफ टू के बियॉन्ड। कहाँ मिलेगी? एट इन्फिनिटी। जहां मिलेंगी वहां इमेज बनेगी। कैसी इमेज होगी भाई? रियल इन्वर्टेड, लेकिन हाँ मैग्नीफाइड इमेज होगी। ये तो हमें पहले से दिखता रहा था यार, जब हमने टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखा था तो भी हमें देख रहा था कि जब टू एफ टू के बियॉन्ड इमेज बनी है तो वो कैसी है, एनलार्ज्ड है। अब जब इमेज ऑब्जेक्ट को आप लेंस के पास लेकर के आते जा रहे हो, इमेज क्या बनती जा रही है, दूर बनती जा रही है और बड़ी बनती जा रही है। तो अगर आपने एफ वन पे रखा हुआ है किसी भी ऑब्जेक्ट को तो इमेज क्या बनेगी बच्चों, इन्फिनिटी पे बनेगी और कैसी रहेगी, मैग्नीफाइड रहेगी।
तो कॉन्केव मिरर का फिफ्थ केस आपको याद हो गया होगा, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बोला था ना बच्चों की अगर आपको कॉन्केव मिरर के केसेस याद है ना तो Convex Lens के केसेस कोई बड़ी बात है ही नहीं आप लोगों के लिए। अब एक लास्ट केस आता है। लास्ट केस में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट को रखा होता है कहाँ, फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, यानी कि ये रहा क्या हमारा कॉन्केव लेंस, ठीक है, ये रहा क्या उसका ऑप्टिकल सेंटर, ये रहा F1, ये रहा 2F1, ये रहा F2 और ये रहा 2F2, ठीक है। ऑब्जेक्ट को अब हमने कहाँ रखा है बच्चों, इधर पे रखा गया है, यानी कि ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा गया है। अगेन हम क्या करेंगे, दो इंसिडेंट रेज निकालेंगे। दो इंसिडेंट रेज कैसी होगी, एक होगी parallel to the principal axis और दूसरी कैसी होगी, ऑप्टिकल सेंटर से पास होती हुई, तो वो तो ऐसी की ऐसी बाहर निकल जाएगी। जो प्रिंसिपल होगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल वाली जो इंसिडेंट होगी वो कैसी जाएगी, रिफ्लेक्ट होने के बाद फोकस से पास करती हुई निकल जाएगी। अब आप इन दोनों रेस को जरा ध्यान से देखो, ये दोनों रेस कैसी हो रही हैं, ये हो रही है डाइवर्जिंग। तो क्या कोई डाइवर्जिंग रेज आपस में आकर के मिलती हैं? कभी नहीं मिलती हैं। याद करो कॉन्केव मिरर का लास्ट केस, सिक्स्थ केस, जब आपने फोकस और पोल के बीच में रखा हुआ था ऑब्जेक्ट, क्या उस केस में भी डाइवर्जिंग रेज मिली थी? बिल्कुल मिली थी। उन डाइवर्जिंग रेज को सबक सिखाने के लिए हमने क्या किया था, उनको हम मिरर के पीछे एक्सटेंड करके लेके आ गए थे। क्यों एक्सटेंड किया था? क्योंकि हमें पता है डाइवर्जिंग रेज तो कभी नहीं मिलने वाली, पैरेलल मिल जाएंगी इन्फिनिटी पे जाकर के, लेकिन डाइवर्जिंग का कोई स्कोप ही नहीं है। तो इनको सबक सिखाने के लिए हमने क्या किया था, हम मिरर के पीछे उनको ले गए थे। जहां मिली मिरर के पीछे वहां हमने बोल दिया इमेज बन गई। तो मिरर के पीछे बन रही है इमेज, इसका मतलब कैसी होगी, वर्चुअल होगी, और अपराइट थी इसलिए हमने बोला कैसी होगी, इरेक्ट होगी। तो भाई ये केस भी तो कुछ अलग नहीं है। यहाँ क्या होगा, यहाँ पे भी हम बोल रहे हैं कि जो इमेज बनेगी बच्चों वो कहाँ बनेगी, जहां पे ऑब्जेक्ट रखा है ना उसी के साइड में बनेगी। क्या करेंगे, ये जो डाइवर्जिंग रेज है ना इनको हम पकड़ के ऊपर लेके जाएंगे, पीछे की तरफ लेके जाएंगे। तो मैं काम करती हूँ, मैं इनको पकड़ के पीछे ले जाती हूँ, ठीक है, इनका जो ओरिजिनल पाथ है वहीं पे इनको लेके चली जाती हूँ। ये मैंने दोनों को एक्सटेंड करी और मैंने देखा कि जो इमेज बनी है, जो इमेज बनी है वो कहाँ बनी है, टू एफ वन के पीछे बनी है। और कैसी है, इरेक्ट है, वर्चुअल है, है ना। वर्चुअल क्यों बोल रहे हैं बच्चों, वर्चुअल का मतलब क्या होता है, नॉट रियल।
क्यों मैं इसको वर्चुअल बोल रही हूँ? इन्वर्टेड आपने बोला इरेक्ट तो समझ में आ गया, सीधी बनी, अपराइट बनी, इसलिए आपने इसको इरेक्ट बोल दिया। लेकिन आपने वर्चुअल क्यों बोला? वर्चुअल इसलिए बोला बच्चों क्यों, क्योंकि ये ये जो इमेज थी हमारी ये रियल नहीं थी। अभी तक तो जितने भी केसेस हमने देखे वहां हम क्या कर रहे थे, एक्चुअली में रिफ्रैक्टेड रेस को कन्वर्ज होते हुए किसी न किसी पॉइंट पे देख रहे थे, चाहे फोकस पे, F1 पे, 2F1 पे या दोनों के बीच में, कहीं ना कहीं हम उनको कन्वर्ज होते हुए देख रहे थे। लेकिन यहाँ तो भाई करना पड़ रहा है, ऐसा लगता है कि दोनों ही रिफ्रैक्टेड रेस क्या हो रही हैं, कहीं पीछे की तरफ मिल रही हैं, लेंस के पीछे की तरफ मिल रही हैं। इसीलिए ये जो इमेज बनेगी बच्चों वो कैसी होगी, वर्चुअल होगी, और अपराइट है इसलिए मैंने इसको नाम दे दिया क्या, इरेक्ट। तो ये आपको याद आ रहा होगा, ये जो हमारा कॉन्केव मिरर का जो लास्ट केस था जहाँ पे वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बन रही थी, ये उसी के जैसा है। हमने क्या किया है, ऑब्जेक्ट को रखा है फोकस F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, जिसकी वजह से कैसी हुई रेज, डाइवर्जिंग हुई। डाइवर्जिंग को सबक सिखाने के लिए हमने क्या किया, उनको पीछे की तरफ कर दिया एक्सटेंड। तो इमेज हमारी कैसी बन गई बच्चों, इमेज हमारी बन गई virtual and erect. I hope ये सभी केसेस आपको अब क्लियरली दिमाग में बैठ गए होंगे, और कॉन्केव मिरर के जो केसेस थे वो भी हम आ, साथ में रिवाइज करते हुए आ रहे थे, तो कॉन्केव मिरर के भी केसेस हमने रिवाइज कर लिए। अब शायद आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ मैम ने सही कहा था, जो Convex Lens होता है वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होता है किसके साथ, कॉन्केव मिरर के साथ। इमेजेस भी अभी अब तो हमने देख ली हैं। अब क्या है भाई, एक काम है आपसे, ये है क्या, एनसीईआरटी का एक बड़ा अच्छा सा डायग्राम है, ठीक है। इसको आपको अपने दिमाग में बिठा लेना है, ठीक है। कैसे बिठाओगे इस चीज़ को अपने दिमाग में? सारे केसेस जो हैं आपके सामने मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। एक एक केस को हम अच्छी तरीके से सॉल्व करके देख चुके हैं। तो इस टेबल को आप अपने दिमाग में बिठा लो कि भाई अगर ऑब्जेक्ट कहाँ बना है, ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पे तो इमेज कहाँ बनेगी, F2 पे बनेगी, फोकस पे बनेगी, हाईली रिड्यूस्ड होगी, डिमिनिश्ड होगी, हाईली डिमिनिश्ड होगी, रियल इन्वर्टेड होगी। दूसरी क्या है, अगर 2F1 के पहल पीछे है तो इमेज क्या बनेगी, F2 और 2F2 के बीच में बनेगी, अभी भी डिमिनिश्ड ही होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी। फिर अगर आपने कहाँ रखा है ऑब्जेक्ट को, 2F1 पे रख दिया है, तो इमेज कहाँ बनेगी, 2F2 पे बन जाएगी और इक्वल साइज की होगी, रियल इन्वर्टेड तब भी होगी। बिटवीन F1 और 2F1 रखा हुआ है तो इमेज कब बनेगी बच्चों, जैसे जैसे आप ऑब्जेक्ट को पास लेके आ रहे हो लेंस की इमेज दूर बनती जा रही है, है ना। जब इन्फिनिटी पे रखा था तो फोकस F2 पे बन रहा था, और जैसे ही आप F1 2F1 के पे लेकर आ गए उनके बीच में तो इमेज जो है ना 2F2 के पीछे चली गई।
एनलार्ज हो जाएगी, साइज में बड़ी हो जाएगी, रियल इन्वर्टेड तब भी होगी। फिफ्थ केस क्या है, जब आपने F1 पे रखा है अपने ऑब्जेक्ट को, इमेज का बनेगी इन्फिनिटी पे, पैरेलल रेज निकलेंगी, हाईली मैग्नीफाइड इमेज होगी, लेकिन तब भी वो रियल इन्वर्टेड ही होगी। फिर इसके बाद में आपने F1 और ऑप्टिकल सेंटर, इसको O कर लेना, ऑप्टिकल सेंटर O के उसमें रखा हुआ है, कहाँ बनेगी image, beyond F1 on the same side of the object. जहां भी ऑब्जेक्ट रखा होगा आपने उसी साइड में F1 के पीछे बन जाएगी। अब डिपेंड करता है कि आपने F1 के पीछे कहाँ भाई, F1 के पीछे फिर आप डिपेंड करता है कि आपने F1 और ऑप्टिकल सेंटर, हाँ F1 और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कि, कितने बीच में आपने अपने ऑब्जेक्ट को रखा है, उस पर डिपेंड करेगा कि कितने पीछे F1 के पीछे इमेज बन रही है। लेकिन हाँ, कैसी होगी, वर्चुअल इरेक्ट होगी और एनलार्ज होगी। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी बच्चों, कोई डाउट अब नहीं रह गया होगा। ये टेबल आप रिवीजन के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, अगर कहीं कुछ भूल रहे हैं कि कहाँ कैसी इमेज बनती है, इस टेबल पे एक बार नज़र मार लेना, याद आ जाएगा। तो भाई आज के इस सेशन के लिए इतना ही, मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट सेशन में, जहाँ पे हम अब कॉन्केव लेंस बचा हुआ है उसके रे डायग्राम्स पढ़ेंगे। और कॉन्केव लेंस सिमिलर होता है कॉन्वेक्स मिरर से, वहाँ पे सिर्फ दो केस ही होंगे। कॉन्वेक्स मिरर में भी दो केस होते थे, कॉन्केव लेंस में भी दो केस होंगे। आज के लेक्चर के लिए बस इतना ही, हम बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम, उसको विजिट कर लेना, जहाँ पे आपको सभी लेक्चर्स के जो आ, सभी वीडियो लेक्चर्स जो है सभी चैप्टर्स के वो एक प्लेलिस्ट में मिलेंगे, साथ ही साथ सभी टॉपिक्स के वहाँ पे आपको नोट्स भी होंगे available. So do visit our official website magnetbrains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.